नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community में। और हम लोग आज पंचायती राज म्युनिसिपैलिटी के बारे में बात करेंगे और उससे आगे के टॉपिक्स के बारे में बात कर लेंगे। इससे पहले हम लोगों ने बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में बात किया था, इसमें विधानसभा विधान परिषद के बारे में आपने देखा था। एक बात ध्यान में आप रखिएगा कि जब अगर किसी तरह का कोई कन्फ्यूजन हो, किसी तरह की कोई बात हो, तो आप हमें कमेंट जरूर करें। कमेंट करना बहुत ज़रूरी है। कमेंट जो है ना वो टीचर्स को एक तरीके का इंकरेजमेंट होता है, चाहे वो कमेंट्स क्वेश्चन के रूप में हो, चाहे वो कमेंट्स आप आ, मतलब तारीफ़ के रूप में हो, या चाहे वो कमेंट्स किसी तरीके से हो। कोई टॉपिक अगर आपको लगता है कि ये टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं और उसको हमको पढ़ाना है, तो वो भी कमेंट में लिख दीजिए कि सर इस इस टॉपिक का, का वीडियो आप हमें बना दीजिए ताकि यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, हमें उसे पढ़ना भी है। तो ये बात भी आप कमेंट कर सकते हैं, अपने चॉइसेस भी रख सकते हैं। हालांकि मैं ऐसे टीचर हूँ जो बच्चों के ऊपर ज़्यादा निर्भर हूँ, क्योंकि मैं बच्चों के चॉइस को बिल्कुल इंटरटेन करता हूँ। अगर उनको लगता है कि ये टॉपिक पढ़ाएँ, वहाँ से क्वेश्चन ना भी आ रहा है तो भी मैं उसको पढ़ा देता हूँ। तो ये चाहे किसी भी सब्जेक्ट्स में हो, मैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमी चारों सब्जेक्ट्स में से किसी सब्जेक्ट्स का कोई भी टॉपिक अगर आपको लग रहा है कि पढ़ाना है तो आप हमें ज़रूर कमेंट करेंगे। चाहे वो पीछे जो हमने ज्योग्राफी समाप्त कर दी कर दिया है उसमें भी अगर कोई टॉपिक ऐसा लगता है कि हमको बताना है तो आप कमेंट करेंगे। चाहे जो हम पॉलिटी पढ़ा रहे हैं इसमें अगर आपको लगे कोई कोई टॉपिक पढ़ाना है तो कमेंट करेंगे। तो जो आप पढ़ा चाहते हैं पढ़ाना पढ़ना उसके लिए कमेंट कीजिएगा तो हम वीडियो बना देंगे। चलिए हम लोग आगे बात करते हैं पंचायती राज और नगरपालिका के बारे में। देखिए, पंचायती राज नगरपालिका को हमने सामने आमने सामने में इस तरीके से सजाया है। और चूंकि मैं पहले भी बताया हूँ कि ये हमारा क्वेश्चन होता है, ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन होता है और ये जो ये हमें आंसर प्रोवाइड करता है ये। तो हम देखते हैं कि हमने क्वेश्चन क्या पूछा है और हमें ये आंसर क्या बता रहे हैं और किस तरीके से याद रख सकते हैं पंचायती राज और म्युनिसिपैलिटी के बारे में। सबसे पहले पंचायती राज और म्युनिसिपैलिटी के बारे में बता दें कि ये जहाँ कहीं भी रहेगा साथ साथ रहेगा। साथ साथ का मतलब है कि चूंकि ये दोनों का फॉर्मेशन एक ही समय हुआ था, एक ही आ, आ, साथ ये चीज़ें चल रही थी स्थानीय निकाय के रूप में, तो जहाँ भी रहेगा ये दोनों साथ साथ रहेगा। तो हम इस दोनों को एक साथ अभी कर लेते हैं, फिर आगे कुछ चीज़ों को हम अलग तरीके से बात करेंगे। देखिए, पंचायती राज व्यवस्था का पार्ट नाइन है, म्युनिसिपैलिटी का यानी कि नगरपालिका का पार्ट नाइन का ए है, साथ साथ है ना, नाइन ए पार्ट आपने पढ़ा है, नाइन ए। शेड्यूल इसका ग्यारह है तो इसका शेड्यूल क्या है, बारह है। ये भी बात आपने पढ़ा है, शेड्यूल बारह शेड्यूल ग्यारह क्या है, ठीक है। आर्टिकल 40 में एस्टेब्लिशमेंट ऑफ पंचायती राज की बात की गई है, तो ये एक अलग है जो कि नगरपालिका में नहीं है। तो यहाँ पे हमने ये बात की कि पंचायती राज व्यवस्था में आर्टिकल 14 की बात है, और ये एग्जाम का क्वेश्चन कई बार बोला है जो कि डीपीएसपी में आप जानते हैं कि आर्टिकल 40 यानी एस्टेब्लिशमेंट ऑफ पंचायती राज ये डीपीएसपी का पार्ट है।
Directive principle of state policy का पार्ट है DPSP, directive principle of state policy. और इसे गांधीयन थ्योरी भी कहा जाता है, गांधीयन आइडियलिस्टिक जो एक जो आइडिया है वो भी कहा जाता है गांधी जी का। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा, ये एग्जाम का क्वेश्चन बना है, कई बार वीवीआई है, इसको आप ध्यान में अच्छे तरीके से रखेंगे। उसके बाद पंचायती राज व्यवस्था को स्टार्ट कहाँ से किया गया था, तो राजस्थान के नागौर डिस्ट्रिक्ट से इसे स्टार्ट किया गया था। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार बना है, वीवीआई है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। ठीक उसी तरीके से नगरपालिका को कहाँ से स्टार्ट किया गया था, तो मद्रास से सबसे पहले नगरपालिका की स्थापना किया गया था। ये भी क्वेश्चन एग्जाम का है। पंचायती राज व्यवस्था का डेट क्या है, यानी इसकी तारीख क्या है, तो ये भी ध्यान रखिएगा, वीवीआई इंपॉर्टेंट है। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, 2 अक्टूबर mahatma gandhi जी के जन्मदिन है और उसी दिन जो है ना इसको स्टार्ट किया गया था उन्नीस सौ उनसठ में आ, आ, राजस्थान के नागौर डिस्ट्रिक्ट से। जब म्यूनसिपालिटी की बात होती है तो सोलह सौ सत्तासी अट्ठासी, कहीं कहीं सत्तासी लिखा है, कहीं कहीं अट्ठासी लिखा है, तो इसके बाद ध्यान रखिएगा सोलह सौ सत्तासी में मद्रास में म्यूनसिपालिटी की स्थापना किया गया था। तो आप समझ सकते हैं कि नगरपालिका कितना पुराना है, सोलह सौ सत्तासी की बात हो रही है, नगरपालिका की बात हो रही है। अमेंडमेंट देखिएगा कि नगर पंचायती राज व्यवस्था को किस अमेंडमेंट से भारत के संविधान में जोड़ा गया है, तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम से भारत के संविधान में जोड़ा गया है। ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा, एग्जाम के क्वेश्चन कई बार बना है, वीवीआई है। और स, स, जो म्यूनसिपालिटी है उसको चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया है, ये भी ध्यान में रखिएगा, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन कई बार बना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इसके आर्टिकल देखते हैं, यानी कि पंचायती राज व्यवस्था का आर्टिकल क्या है। आर्टिकल जी मतलब देखो ये आर्टिकल तो है कि पंचायती राज व्यवस्था का स्थापना यानी पंचायती पंचायती राज का एस्टेब्लिशमेंट है, लेकिन ये जो आर्टिकल है कि वो पंचायती राज का पूरा व्यवस्था कि पंचायती राज व्यवस्था का स्थापना, उसकी संरचना, उसके जितने भी आ, क्या बोलते हैं उसमें रिजर्वेशन की बात है, उसमें आ, हर चीज़ है, उनके पावर्स है, gram sabha है, हर चीज़ की बात है। तो वो क्या है, दो सौ तैंतालीस से टू फोर्टी थ्री से के ए से लेकर के टू फोर्टी थ्री के ओ तक पंचायती राज व्यवस्था है, और म्यूनसिपालिटी का है टू फोर्टी थ्री के पी से लेकर के टू फोर्टी थ्री के जेड जी तक, यानी कि टू फोर्टी थ्री जो आर्टिकल है, दो सौ तैंतालीस आर्टिकल, ये पंचायती राज व्यवस्था के बारे में है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा, और म्यूनसिपालिटी के बारे में है। अब 243 के ए से लेकर के जेड जी तक पूरा का पूरा आर्टिकल है, ए से लेकर के जेड जी, जिसमें ए से लेकर के ओ तक पंचायती राज व्यवस्था है और पी से लेकर के जेड जी तक नगर पालिका है। इसको आप समझिएगा, इसको अच्छे तरीके से ध्यान में रखेंगे। एग्जाम का क्वेश्चन बना है, वीवीआई है, ठीक है, वीवीआई। अब आप बोलेंगे सर सब में तो आप वीवीआई लगा रहे हैं, तो सब में वीवीआई है तो बेटा लगाएंगे नहीं, सब में वीवीआई तो लगाएंगे ही। चलो सब्जेक्ट इसके कितने हैं, उनतीस है, ये वीवीआई है। इसके सब्जेक्ट कितने हैं, अट्ठारह है, ये वीवीआई है, कई बार क्वेश्चन पूछा है।
इलेक्शन कैसे होते हैं? तो डायरेक्ट इलेक्शन है, यानी कि आप जानते हैं कि हम लोग जाकर के वोट डालते हैं, प्रधान का चुनाव करते हैं, कहीं मुखिया बोला जाता है, कहीं sarpanch बोला जाता है, कहीं प्रधान बोला जाता है, तो उसका चुनाव होते हैं। एज इसका कितना है? तो इसका मिनिमम एज, ये मिनिमम है बेटा, मिनिमम कितना है? वीवीआई है इक्कीस साल है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा है, वीवीआई है इक्कीस साल मिनिमम। और मैंने एज का पूरा एक परफॉर्मा मैंने आपको बता दिया था कि किसका कितना एज है, जिसमें सबसे कम एज panchayati raj व्यवस्था, panchayati raj म्यूनसिपालिटी का है। अगर आपकी उम्र इक्कीस साल या उससे ज़्यादा है तो आप पंचायतों के लिए चुनाव लड़ सकते हैं, पंचायतों के लिए चुनाव आप लड़ सकते हैं, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं। इसमें रिजर्वेशन ऑफ सीट कितना है? तो वन थर्ड सीट जो है ना किसके लिए है, रिजर्व है? वीमेन, यानी कि महिलाओं के लिए रिजर्व है। वन थर्ड सीट महिलाओं के लिए रिजर्व है। वन थर्ड सीट महिलाओं का रिजर्वेशन जो है ना किस प्रकार से है वही बात हम यहाँ पे बताएंगे। टेन्योर कितना, अच्छा इसका भी आर्टिकल मैंने लिखा है 243 का डी रिजर्वेशन के लेकर के, और टेन्योर कितना है 243 के ई में पाँच साल टेन्योर है, पाँच साल। और इसका इलेक्शन कौन कराता है? तो state election commission election conduct कराते हैं, ये हम आगे और भी बताएंगे। रिजर्वेशन के बारे में अगर हम बात करें कि किस तरीके से इनका रिजर्वेशन है, तो देखो रिजर्वेशन की बात करते हैं। panchayati raj व्यवस्था में रिजर्वेशन की बात हो रही है, वो कुछ इस तरीके से है कि मान के चलो अगर एससी का सीट, एसटी का सीट है, कुछ इस तरीके से मैं रिजर्वेशन की बात करता हूँ, ठीक है, या जनरल का सीट है, मैं एग्जाम्पल ले लेता हूँ बस, ठीक है। अगर सीट एससी का मान के चलो कि आ, कितना है, मान के चलो कहीं साठ है, एससी का सीट कहीं साठ है, ठीक है, एसटी का सीट कहीं पे मान के चलो कि आ, कितना है, मान के चलो एक सौ बीस है, कहीं एक सौ बीस हो सकता है एससी का सीट है, और जनरल का सीट मान के चलो कि आ, कहीं तीन सौ साठ है, है ना। मैंने ऐसा फिगर लिया है जो तीन से पूरा पूरा कट जाए ताकि हमको क्वेश्चन आराम से आसान में आ जाए। तो रिजर्वेशन महिलाओं का कितना होना चाहिए, तो अगर तीनों को जोड़े तो एक दो तीन छः और दो आठ और छः <clears throat> चौदह, ठीक है, मैं जोड़ देता हूँ कितना, छः दो आठ और आठ छः चौदह चार हाथ है एक, ठीक है, फोर एक और तीन एक चार एक पाँच, टोटल सीट कितना हो गया 540। तो 540 का एक तिहाई कितना होता है वो देखते हैं, तो जो काटते हैं एक तिहाई, तो एक मरतबे तीन आया और दो चौबीस, आठ तीन चौबीस, यानी कि अट्ठारह, एक सौ अस्सी सीट महिलाओं के लिए रिजर्व है। लेकिन ये रिजर्वेशन ऐसे नहीं है जैसे कि मैंने यहाँ पे कैलकुलेट किया कि टोटल का 180। दरअसल ये रिजर्वेशन कैसे है वो देखिए, 60 सीट अगर एससी का है तो एससी के महिला को ही एक तिहाई सीट उनके रिजर्व होगा, यानी कि अगर 60 सीट एससी के लिए रिजर्व है तो उनमें से एक तिहाई किसके लिए होगा, महिला के लिए, तो ये कितना हो जाएगा 20।
ठीक है। उस तरीके से 120 सीट अगर एसटी के लिए है तो उनका एक तिहाई महिला हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा? 40, तो 20 40 60। ठीक उस तरीके से 360 सीट किसके लिए है? अगर जनरल के लिए है तो उसका एक तिहाई सीट किसके लिए होगा? महिला के लिए होगा, तो ये कितना होगा? 120, तो ये हो गया 120। अब यहाँ पे जोड़िए कि ये तीनों 180 पुरता है क्या? 120 40 60 80, 180, यानी कि ये दोनों क्या हो गया? बराबर हो गया, 180 यहाँ 100, यानी 180 सीट तो तुमको देना ही है, लेकिन इस प्रकार से अपने ही सीट का एक तिहाई। मेरे हमको लगता है रिजर्वेशन समझ में आ गया। और इसी तरीके के रिजर्वेशन बिहार सरकार ने अपने गवर्नमेंट जॉब में महिला को दिया है 33%। सारा लड़का का ब्याह रुक गया है, ठीक है। चलिए, तो ये समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, आगे आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं कि कुछ कमिटीज है जो कि पंचायती राज व्यवस्था के लिए था और जो एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है, कुछ कमिटीज जो पंचायती राज व्यवस्था के रिकमेंडेशन के लिए था, वो कौन-कौन सी कमिटीज है वो देखते हैं। एक है बलवंत राय मेहता समिति। बलवंत राय मेहता समिति पंचायती राज व्यवस्था के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, मोस्ट वीवीआई है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। और ये कब बना था? 1957 में। इसका क्या रिकमेंडेशन था? तो इन्होंने कहा था तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था होना चाहिए, थ्री स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था होना चाहिए। कौन कौन सा? देखो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है, ये भी वीवीआई है, क्वेश्चन एग्जाम में आया है कि भारत में किस प्रकार के पंचायती राज व्यवस्था है, तो तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है। और वो कौन कौन सा है ये भी क्वेश्चन पूछा है, तो वो मैं तीन स्तरीय यहाँ पे लिखता हूँ। gram sabha यानी gram panchayat, gram panchayat है पहला। दूसरा है, दूसरा ध्यान में रखिएगा, दूसरा कौन सा है? दूसरा है आ, क्या बोलते हैं, समिति, ब्लॉक लेवल पे पंचायत समिति, पंचायत समिति। और तीसरा है जिला परिषद, जिला लेवल पे जिला परिषद। मैं इसको अच्छे तरीके से अलग बोर्ड पे समझाता हूं ताकि एग्जाम का क्वेश्चन आपका बने, ठीक है। एग्जाम का क्वेश्चन बनना बहुत जरूरी है बेटा। चलिए, <clears throat> थ्री लेयर, थ्री लेयर कौन कौन सा लेयर है? gram panchayat, gram panchayat किस लेवल पे? विलेज लेवल पे, विलेज लेवल पे gram panchayat. दूसरा है पंचायत समिति, किस लेवल पे पंचायत समिति होगा? तो ब्लॉक लेवल पे। तीसरा है जिला परिषद, जिला परिषद किस लेवल पे होगा? तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, जिला लेवल पे। तीन स्तरीय panchayati raj व्यवस्था किसने रिकमेंड किया था? बलवंत राय मेहता समिति ने। बलवंत राय का नाम सुना होगा ना? नहीं सुना है?
घायल फिल्म नहीं देखा है, बलवंत राय के कुत्ते, तो बलवंत राय मेहता समिति है ये, ये बात ध्यान में आप रखिएगा, बलवंत राय मेहता समिति थ्री लेयर और तीनों लेयर ये कुछ ऐसा है। और बलवंत राय मेहता समिति, अब अगला क्वेश्चन क्या पूछता है वो भी देख लीजिए, थोड़ा सा मैं क्वेश्चन के बारे में बात कर लूँ। भारत सरकार ने किस कमेटी को रिकमेंड किया, किस कमेटी का रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट किया है? तो बलवंत राय मेहता समिति को रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट किया है। तो government accept the recommendation, recommendation ध्यान में रखिएगा। बलवंत राय मेहता समिति का कौन सा तीन स्तर, कौन कौन स्तर है? gram panchayat यानी पंचायत ले-, ग्राम लेवल पे, जिला पंचायत समिति यानी ब्लॉक लेवल पे, और जिला परिषद जिला लेवल पे या jilla panchayat, ठीक है, हो गया। बलवंत राय मेहता समिति बहुत इंपॉर्टेंट है, 1957 में आया था और इसके द्वारा जो सुझाए गए रिकमेंडेशन है तीन स्तर वाला, वही भारत सरकार ने क्या किया है, एक्सेप्ट किया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट अशोक मेहता समिति 1977 में आया था, अशोक मेहता समिति। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने कहा था दो स्तरीय panchayati raj व्यवस्था की बात इन्होंने किया था अशोक मेहता समिति ने। और वो दो स्तरीय panchayati raj व्यवस्था क्या था वो भी बात मैं आपको बता दूं, एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा और बनेगा तो आपको बनाना होगा, ठीक है। अशोक मेहता समिति, और ये कब बना था तो 1977। इन्होंने क्या, इन्होंने क्या कहा था, टू लेयर, दो स्तरीय panchayati raj व्यवस्था की बात इन्होंने किया था, टू लेयर, ठीक है। और वो टू लेयर कौन सा था, एक था मंडल पंचायत, मंडल पंचायत, मंडल पंचायत। इन्होंने क्या कहा था मंडल पंचायत, उन्होंने कहा था कि कुछ बड़े बहुत सारे गांवों को जोड़ करके लगभग 20 से 40 हजार के आबादी को लेकर के, मैं एक ऐसे बता रहा हूं, बड़े बहुत सारे गांवों को जोड़ करके एक बड़ा सा पंचायत बनाए और जिसका नाम क्या होगा, मंडल पंचायत, और वहां पे लोग अपना चुनाव करें और उसके हिसाब से शासन करें। इन्होंने कहा था मंडल पंचायत। gram panchayat की बात नहीं किया था। gram panchayat तो आप जानते हैं कि 4-5 गाँव को जोड़ करके एक पंचायत बना लिया जाता है। अगर कोई गाँव बहुत बुरा है, बड़ा है gram panchayat में, तो एक ही गांव के दो दो पंचायत बन जाते हैं, ये भी बात आपको पता है। दूसरा कहा था जिला परिषद, jilla panchayat, jilla panchayat जिला लेवल पे, ठीक है, जिला लेवल पे। तो ये अशोक मेहता समिति का रिकमेंडेशन था। अशोक मेहता समिति का एक और रिकमेंडेशन था जिसको मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, वो रिकमेंडेशन क्या था वो मैं थोड़ा सा बता देता हूं।
एक में अशोक मेहता समिति का, वो रिकमेंडेशन था न्याय पंचायत का। न्याय पंचायत, इन्होंने न्याय पंचायत का रिकमेंडेशन भी किया था। ये वीवीआई है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है, अलग से क्वेश्चन पूछ दिया है कि न्याय पंचायत का रिकमेंडेशन किसने किया था, अशोक मेहता समिति ने किया था न्याय न्याय पंचायत का रिकमेंडेशन। मैं कह रहा हूँ ये वीवीआई एग्जाम का क्वेश्चन बन गया था अशोक मेहता समिति के बारे में। मैं चलता हूँ यहाँ पे, आई होप आपने लिख लिया होगा, मैं तेजी से इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा कि दो स्तरीय panchayati raj व्यवस्था है और यहाँ पे न्याय पंचायत की अलग से बात किया गया था, ये दो स्तर में नहीं आए थे। दो स्तर में कौन कौन था, मंडल कमीशन, मंडल पंचायत था और एक था jilla panchayat अशोक मेहता का। इनका कौन कौन था, gram panchayat था और ग्राम लेवल पे, उसके बाद पंचायत समिति था ब्लॉक लेवल पे और jilla panchayat था। इनका तीन स्तर था, ठीक है, बलवंत राय मेहता समिति का। तो ये दोनों स्तर को आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए। उसके बाद अगला कमेटी जो कि एग्जाम में क्वेश्चन बन जाते हैं, जेवी के राव कमेटी थे जो जिला परिषद should be the pivotal important, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है जेवी के राव कमेटी, बस ये समझ लीजिए ये भी थे। एल एम सिंघवी कमेटी थे, ये भी ग्राम panchayati raj व्यवस्था से जुड़े हुए थे। तो ये कुछ कमेटी थे जो एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट बलवंत राय मेहता समिति है, क्योंकि गवर्नमेंट ने इनके रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट किया था। अशोक मेहता समिति से एग्जाम के क्वेश्चन बनते हैं कि न्याय पंचायत कहाँ से लिया गया, ये क्वेश्चन एग्जाम का है। और जीवे की राव और एल एम सिंघवी कमेटी। अब यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनते हैं वो मैं बताता हूँ। यहाँ से क्वेश्चन ऐसे बने हैं कि इनमें से कौन सा कमेटी panchayati raj व्यवस्था से संबंधित है, चार ऑप्शन बनाएंगे, कोई भी चारों में से एक ऑप्शन दे देगा जो सही होगा, या फिर आपसे बनाएंगे कौन सा नहीं है, कोई एक दूसरा दे देगा और बाकी यहाँ से दे देंगे। तो ये बात ध्यान में रखिएगा, एग्जाम के क्वेश्चन बने हैं इसलिए मैंने इस कमेटी को यहाँ पे रखा है। अब आगे बात करते हैं। अगला पॉइंट यहाँ पर यह है कि panchayati raj व्यवस्था या स्थानीय निकायों की जरूरत क्या थी। यहाँ पे देखिएगा कि दो बातें मैं आपको बता दूं, ठीक है, दो बातें मैं यहाँ पे बता दूं कि father of father of local government, जो स्थानीय निकाय के पिता किसे कहा जाता है, तो लॉर्ड रिपन को, रिपन को, ठीक है, किसको कहा जाता है, लॉर्ड रिपन को। और दूसरा, ये स्थानीय निकाय का व्यवस्था क्यों किया गया, या mahatma gandhi जी ऐसा क्यों कहते थे कि स्थानीय निकाय स्थानीय शासन होना चाहिए, तो ये एक तरीके का पावर ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है, पावर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है, हिंदी में बोलते हैं शक्तियों का पृथकीकरण, शक्तियों का पृथकीकरण इसको बोलते हैं। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है, ठीक है। क्या क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है कि जो स्थानीय निकाय है या panchayati raj व्यवस्था है या म्युनिसिपैलिटी है, कुछ भी दे देगा और आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि ये क्या है, तो ये एक शक्तियों के बंटवारा है, शक्तियों का पृथकीकरण का एक परिणाम है। शक्तियों का बंटवारा किस तरीके से, तो वो देखिए यहाँ पे कुछ फंडिंग या कुछ क्षमताएँ या कुछ ताकतें जो राज्य सरकार है समय समय पे नियम बना करके panchayati raj व्यवस्था में या म्युनिसिपैलिटी के जो हेड होते हैं उनको देते रहते हैं। जैसे panchayati raj व्यवस्था में कहीं महाप्रधान कहा जाता है, कहीं मुखिया कहा जाता है, कहीं sarpanch कहा जाता है, उनको देते हैं। आप इस तरीके से शासन करें, इस तरीके से व्यवस्था चलाएं अपने गाँव का, ठीक है। तो ये कहा ना क्या है, ये शक्तियों का रिलीज करना है कि अपने आप कंसंट्रेशन ना करके रिलीज किया कि चलो फंडिंग भी लो और अपने तरीके से अपनी व्यवस्था को भी देखो। और आप जानते हैं कि panchayati raj व्यवस्था में बहुत सारे फंडिंग आते हैं, जैसा कि नियम बना करके विधानसभा समय समय पे देते हैं, ठीक है ना। तो वो पॉइंट है। तो इस बात को समझ रखिएगा कि शक्तियों का ये पृथकीकरण है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है panchayati raj व्यवस्था। इसको आप अच्छे तरीके से समझ जाइएगा, इसको आप अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। चलिए, तो ये बात हमने यहाँ पे बात कर लिया। अब आगे बात यहाँ पर यह है कि जो panchayati raj व्यवस्था में कुछ कुछ पॉइंट है उसको मैं एक बार देख लूँ जो एग्जाम इंपॉर्टेंट है। gram sabha, gram sabha का आर्टिकल क्या है, 243 का ए। gram sabha क्या होता है और उसके मेंबर कौन होते हैं, तो देखो gram sabha क्या होता है कि gram sabha वैसे सारे लोग जो निर्वाचित जो एक क्या बोलते हैं इलेक्ट्रोल रोल होता है, जो मतदाता सूची जिसको बोलते हैं, इंग्लिश में एक इलेक्ट्रोल रोल बोलते हैं, तो जितने भी लोग जो मत गांव के मतदाता सूची में शामिल है वो gram sabha के सदस्य होते हैं और वही लोग gram sabha क्रिएट करते हैं, वही लोग gram sabha बनाते हैं। और gram sabha के पास बहुत सारे पावर होते हैं। अगर ग्राम gram sabha खर्चे को देखती है, चर्चा करती है, gram sabha ये विषय उठाती है कि हमारे गांव में क्या डेवलपमेंट होना चाहिए, gram sabha सड़क स्कूल के मामले में बात करती है, gram sabha रिकॉल भी कर सकती है। अगर कोई प्रधान, अगर कोई प्रतिनिधि अच्छे से काम नहीं कर रहा है तो gram sabha रिकॉल कर सकता है। कैसे रिकॉल करेगा? सीधे सीधे कलेक्टर के पास जाकर के रिकॉल करेगा। तो जो बात मैंने नहीं लिखा है, अगर आपके पीडीएफ में नहीं मिलेगा तो आप सुन के अपने कॉपी में लिख लीजिएगा। तो gram sabha के पास रिकॉल करने की ताकत होती है और उसके लिए वो सीधे सीधे कहाँ जाकर के रिकॉल करेंगे, जिला में जाकर के कलेक्टर साहब से मिल करके अपनी परिचय देंगे, अपनी आ, आ, क्या बोलते हैं, आवेदन देंगे। आवेदन में सिग्नेचर होगा gram sabha के सदस्यों का और उसमें रिकॉल करने की पूरी की पूरी बात लिखी जाएगी किस आधार पर रिकॉल कर रहे हैं और कलेक्टर वहां पे रिकॉल कर सकते हैं। तो इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। तो रिकॉल करने का प्रोविजन यहाँ पे ध्यान रखिएगा, सबसे पहले किस राज्य में लागू हुआ, तो मध्य प्रदेश में।
रिकॉल करने का प्रोविजन सबसे पहले कहाँ लागू हुआ? मध्य प्रदेश में, तो इसको भी ध्यान में आप रखेंगे। अगला है राज्य निर्वाचन आयोग। 243 का के एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ के आर्टिकल से पूछते हैं, ठीक है, इसलिए जहां भी आर्टिकल मैंने लिखा है वो क्वेश्चन एग्जाम का पूछा है, इसलिए। तो 243 का के राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में बात कर रहा है कि इसकी नियुक्ति कौन करता है, तो इसकी नियुक्ति राज्यपाल करते हैं। ये उस निर्वाचन आयोग से अलग है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। हालांकि वो हम आगे पढ़ेंगे उस निर्वाचन आयोग को और फिर से वहाँ राज्य निर्वाचन आयोग की बात करेंगे और फिर से वहाँ पे पढ़ेंगे। राज्यपाल नियुक्त करते हैं और ये स्थानीय निकायों का चुनाव कराते हैं, यानी कि राज, जो राज्य निर्वाचन आयोग है ये किसका चुनाव कराएंगे, तो ये पंचायती राज व्यवस्था म्युनिसिपालिटी का चुनाव कराएंगे। ध्यान दीजिएगा कि आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है कि पंचायती राज व्यवस्था का चुनाव कौन करते हैं, तो ऑप्शन में निर्वाचन आयोग भी लिख देता है और राज्य निर्वाचन आयोग भी लिख देता है, तो आप एकदम गलती नहीं कीजिएगा, राज्य निर्वाचन आयोग ही पंचायती राज व्यवस्था और म्युनिसिपालिटी का क्या करते हैं, चुनाव करवाते हैं। चलिए, राज्य वित्त आयोग आर्टिकल है 243 का 1, ये उस वित्त आयोग से अलग है, उस वित्त आयोग का आर्टिकल 280 है, जिस तरीके से उस वाले निर्वाचन आयोग का आर्टिकल 324 है, तो वित्त आयोग से अलग है। ये राज्य वित्त आयोग है जो राज्यों के जो भी आ, आ, क्या बोलते हैं पैसे राज्य इकट्ठा करते हैं, चाहे कर के द्वारा, चुंगी के द्वारा, किसी भी तरीके से जो पैसे इकट्ठा करते हैं, उस पैसे को पंचायती राज व्यवस्था तक कैसे पहुंचाया जाए, किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन हो, वो सुझाव देते हैं राज्य वित्त आयोग। और राज्य वित्त आयोग को नियुक्त कौन करते हैं, तो फिर से राज्यपाल नियुक्त करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, ये दो बड़ा इंपॉर्टेंट क्या बोलते हैं संवैधानिक संस्था है जिसकी नियुक्ति गवर्नर करते हैं और जो स्थानीय निकाय के लिए स्पेशली ये बनाया गया संस्था है, ठीक है ना। इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा। इसका आर्टिकल भी मैंने लिख दिया है, gram sabha भी मैंने आपको समझा दिया है। तो पंचायती राज व्यवस्था में मैं इतनी ही बात करूंगा और इससे ज़्यादा बात हम नहीं करेंगे पंचायती राज व्यवस्था में, क्योंकि एग्जाम के क्वेश्चन से यहाँ पे हो जाते हैं। और अगर आप सारे आर्टिकल को पढ़ना चाहते हैं तो सारे आर्टिकल आपको कहीं ना कहीं लिखे हुए मिल जाएंगे, तो उसको लेकर के आप बहुत परेशान नहीं होंगे, क्योंकि आपके पास पढ़ने के लिए बहुत सारी बातें हैं और बहुत सारी चीज़ें पढ़ने के लिए है, तो वहाँ पर आप उस पर ध्यान देंगे। तो यहाँ पे हम इसको रोकते हैं और आगे हम बढ़ते हैं अगले टॉपिक के ऊपर में। और हमारा अगला टॉपिक है कॉन्स्टिट्यूशनल जो जितने भी इंस्टीट्यूशन है वो, यानी कि संवैधानिक संस्थाओं के बारे में बात कर रहे हैं हम, संवैधानिक संस्था। और इसमें आप देख रहे हैं कि इस संवैधानिक इंस्टीट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन में हम लोग क्या-क्या बात करेंगे, यूपीएससी के बारे में, स्टेट पीएससी के बारे में, इलेक्शन कमीशन के बारे में, सीएजी के बारे में, फाइनेंस कमीशन के बारे में, अटॉर्नी जनरल के बारे में और एडवोकेट जनरल के बारे में भी, दोनों एजी के बारे में बात करेंगे यहाँ पे। तो हम दोनों के बारे में बात करते हैं, शुरू करते हैं। तो आपने म्युनिसिपैलिटी पढ़ा, यहाँ पे पंचायती राज व्यवस्था पढ़ा, उसके बारे में बहुत सारी बात हमने शुरू में किया है। एग्जाम के क्वेश्चन बनाइए, आपके मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, छूटेंगे कोई भी क्वेश्चन नहीं, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब हम संवैधानिक संस्था को यहाँ से शुरू करते हैं, ध्यान रखिएगा, संवैधानिक संस्था के बारे में बात करते हैं। देखिए, जब संवैधानिक संस्था की बात करते हैं तो सबसे पहले हम लोग यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की बात करते हैं और ऑल इंडिया सर्विसेज की बात होती है। जो ऑल इंडिया सर्विसेज में जो भी लोग जाते हैं उसको यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के एग्जाम के द्वारा ही जाया जाता है। यूपीएससी के एग्जाम जो कंडक्ट कराती है उसके द्वारा जाते हैं। पॉइंट है कि ऑल इंडिया सर्विसेज कितने हैं, तो ऑल इंडिया सर्विसेज आपके सिर्फ तीन है, तीन ही ऑल इंडिया सर्विसेज है, I A S, I F S और आई आ, क्या बोलते हैं पी एस, ठीक है। आई ए एस का मतलब होता है एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, एडमिनिस्ट्रेटिव, ठीक है, हो गया। I F S का मतलब होता है फॉरेस्ट, यहाँ पे फॉरेन मत समझ लीजिएगा, फॉरेन सर्विसेज जो होते हैं ना वो अखिल भारतीय सेवा नहीं होते हैं, ऑल इंडिया सर्विसेज नहीं होते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। फॉरेस्ट सर्विसेज और I P S police services, ठीक है, तो पुलिस सर्विसेज होते हैं। तीन ही अखिल भारतीय सर्विसेज है, आप इस बात को ध्यान में रखिएगा। ये एग्जाम का क्वेश्चन बना है, वीवीआई है, अखिल भारतीय सर्विसेज पार्ट चौदह भाग चौदह में ये आते हैं ऑल इंडिया सर्विसेज। अब यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में बात करते हैं। लोक सेवा आयोग आर्टिकल है 315 से 323, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा। कौन अपॉइंट करते हैं, तो प्रेसिडेंट इसको अपॉइंट करते हैं। रिमूव कौन करेगा, तो प्रेसिडेंट ही इसको रिमूव करेगा। एज क्या इसका होता है, तो मैक्सिमम एज 65 और 6 ईयर। ये 65 और 6 ईयर को मैं आपको समझाता हूँ। होता क्या है कि या तो आप 6 साल के लिए सर्व, सर्विसेज में रहेंगे, मतलब चेयरपर्सन या के रूप में, या फिर आप 65 के उम्र तक, जो पहले पूरा हो जाए वही रहेगा, जो पहले पूरा हो जाए। कहने का मतलब यह है कि अगर आपने उन 2020 में चेयरपर्सन बने हैं और 2022 में आप 65 उम्र पूरा हो गया तो आप रिटायर हो जाएंगे, फिर आपको 6 साल नहीं देखा जाएगा। और अगर आप 2026 तक चेयरपर्सन रहे लेकिन फिर भी 65 एज नहीं होगा तो भी आप रिटायर हो जाएंगे, क्योंकि 6 साल आपका टेन्योर हो गया। तो जो पहले पूरा हो जाए उसके हिसाब से है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। चलिए, सैलरी कहाँ से आता है, तो संचित निधि पे इसकी सैलरी भारित होती है। और इनका काम क्या है, तो इनका काम है अखिल भारतीय सेवाओं, यानी कि जो आईएएस, आईएफएस, आईपीएस है और अन्य सेवाओं जो आईएफएस है, फॉरेन सर्विसेज है, या I T R S है, रेलवे सर्विसेज है और भी बहुत सारे हैं, उन सब के लिए परीक्षा आयोजित करवाते हैं। एनडीए एनडीए जो भी बहुत सारे एग्जामिनेशन, सीडीएस वगैरह बहुत सारे एग्जामिनेशन ये क्या कराते हैं, कंडक्ट कराते हैं। तो इनका एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने का इंपॉर्टेंट रोल है, इसको आप समझिएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि ऑल इंडिया सर्विसेज कितने हैं, तीन है, पुलिस सर्विसेज और फॉरेन सर्विसेज है, फॉरेन सर्विसेज नहीं है। और अभी चेयरपर्सन कौन है, प्रोफेसर प्रदीप कुमार जोशी अभी चेयरपर्सन है। पहले चेयरपर्सन थे सर रॉस बेकर, पहले चेयरपर्सन यूपीएससी के। हो गया, आगे बढ़े, चलो।
अब state public service commission, state public service commission के राज्य लोक सेवा आयोग, ठीक है, इसका भाग क्या है, चौदह है, आर्टिकल 315 से 323 है। कौन अपॉइंट करते हैं? गवर्नर, लेकिन हटाएंगे कौन? प्रेसिडेंट। ये इंपॉर्टेंट है। अपॉइंट गवर्नर करेंगे लेकिन हटाएगा कौन? राष्ट्रपति। इस बात को ध्यान रखिएगा। और वहां राष्ट्रपति ही अपॉइंट करते हैं, राष्ट्रपति ही हटाते हैं, और यहाँ पे अपॉइंट राज्यपाल करते हैं, हटाएंगे कौन? गवर्नर। ठीक है, चलिए, एज सिक्स ईयर या सिक्सटी टू, मतलब, अ, यूपीएससी में सिक्सटी फाइव था, यहाँ पे क्या है? सिक्सटी टू है, तो इस बात को भी आप ध्यान में रखेंगे। चलिए, सैलरी इसके भी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट से होता है, यहाँ पे स्टेट इंडिया नहीं होगा, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया नहीं, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट। अच्छा, यहाँ पे एग्जाम का एक क्वेश्चन बनता है जो मेरे मन में आ गया कि हाई कोर्ट की सैलरी कहाँ से मिलती है, तो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से। क्योंकि हाई कोर्ट अपने स्टेट के लिए ही आ, आ, या फिर अपने जो स्टेट का उसका ज्यूरिडिक्शन है उसी के लिए है, लेकिन उसकी सैलरी कहाँ से होती है, तो उसकी सैलरी होती है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, भारत की संचित निधि से। लेकिन यहाँ पे गवर्नर नियुक्त करता है और कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट से इसकी सैलरी दी जाती है। इसका काम क्या है, तो इस सरकार के, राज्य सरकारों के लिए एग्जाम कंडक्ट कराना आप जानते हैं, स्टेट पीएससी के लिए एग्जाम कंडक्ट कराते हैं, अलग अलग एग्जाम, ठीक है, आपको पता है ये बातें। चलिए अब बात करते हैं इलेक्शन कमीशन। देखिएगा, एक बात बता देते हैं, यूपीएससी के जो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के जो आर्टिकल है वहां से क्वेश्चन एग्जाम के पूछे हैं। इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमीशन का आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, वीवीआई। इलेक्शन कमीशन का आर्टिकल 324 है। इलेक्शन कमीशन में कितने मेंबर होते हैं, तो तीन मेंबर होते हैं, एक होता है मुख्य चुनाव आयुक्त और दो अन्य चुनाव आयुक्त, यानी कि एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और एक इलेक्शन कमिश्नर होता है। चलिए ठीक है, किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? राष्ट्रपति के द्वारा। टेन्योर क्या है, सिक्स इयर्स या सिक्सटी फाइव, जो भी आपने पहले देखा, छह साल या तो आपका पूरा हो जाए या सिक्सटी फाइव। हटाएगा कौन? प्रेसिडेंट। लेकिन कैसे? सुप्रीम कोर्ट के जज के द्वारा। लेकिन हटाएगा कौन? प्रेसिडेंट। अगर एक शब्द में बोल दिया तो प्रेसिडेंट, एक शब्द में बोल दिया तो प्रेसिडेंट, लेकिन लेकिन किस प्रोसेस से? तो प्रोसेस वैसा ही होगा जो सुप्रीम कोर्ट के जज का प्रोसेस होगा। हो गया, ठीक है। अब निर्वाचन आयोग के काम देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे पहले देख ले, पहले निर्वाचन आयोग कौन थे? सुकुमार सेन, वीवीआई एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है। अभी निर्वाचन आयोग कौन है? मुख्य निर्वाचन आयोग सुशील चंद्रा है, वीवीआई एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा। तो निर्वाचन आयोग में तीन कमेटी होते हैं, एक मुख्य निर्वाचन आयोग और दो अन्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं। चलिए आगे बात करते हैं, अपॉइंट करेंगे प्रेसिडेंट और इनके पावर्स के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इंग्लिश में लिखा हुआ है और ठीक उसी तरीके से यहाँ पे हिंदी में लिखा हुआ है, तो हिंदी या इंग्लिश किसी में भी आप देख लीजिए, पावर आप पढ़ सकते हैं। थोड़ा इंग्लिश में पढ़ लेते हैं, इंग्लिश वाले बच्चे भी खुश हो जाएंगे। इलेक्शन करवाते हैं किसके? राष्ट्रपति के, उपराष्ट्रपति के, लोकसभा के, राज्यसभा के, विधानसभा का, विधान परिषद का। लेकिन ये इलेक्शन नहीं करवाएंगे किसके? पंचायत का, पंचायत का, म्युनिसिपैलिटी का, ये इलेक्शन पंचायत और म्युनिसिपैलिटी का नहीं कराते हैं, नहीं कराते किसके हैं? राष्ट्रपति का, उपराष्ट्रपति का, लोकसभा का, राज्यसभा का, विधानसभा का और विधान परिषद का। और ये अंतर एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है, वीवीआई है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगला पावर क्या है? इलेक्ट्रल रोल, जो मतदाता सूची है ना वो बनाते हैं, ठीक है। इलेक्शन का शेड्यूल को ये निर्धारित करते हैं कि कब कब इलेक्शन होगा। आप सुनते हैं ना कि इलेक्शन का समय आ गया है, तारीख तय हो गई है। फिर कोड ऑफ कंडक्ट को डिटरमाइन करते हैं। कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है? तो कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब होता है कि जिसको आप लोग हिंदी में बोलते हैं आचार संहिता लागू हो जाना। तो आचार संहिता का मतलब क्या होता है कि आप वैसा काम करेंगे जो कानूनी रूप से, गैर कानूनी काम नहीं, किसी को पैसा बांटना, शराब के बोतल बांटना, आचार संहिता में बहुत सारी बातें होती है। तो आचार संहिता का डिटरमाइन करना ये इलेक्शन कमीशन का काम होता है। और भी बहुत सारी बातें हैं कि आप अड़तालीस घंटे पहले अपना चुनाव प्रचार करना बंद कर दिए, एग्जाम का क्वेश्चन है कि अड़तालीस घंटे पहले चुनाव प्रचार करना बंद कर देंगे, ये भी होता है। उसके बाद और भी बहुत सारी बातें होती है जो आचार संहिता में इंक्लूड होता है। दो दिन पहले चुनाव प्रचार करना बंद हो जाता है। चलिए ठीक है, ये प्रेसिडेंट या गवर्नर को एडवाइस भी करते हैं डिस्क्वालिफिकेशन पे। अगर किसी मेंबर को डिस्क्वालीफाई करना है तो वो गवर्नर से या प्रेसिडेंट से बात करेंगे, चाहे वो मेंबर एमपी हो, एमएलए हो, एमएलसी हो, कोई हो, ठीक है। चलिए उसके बाद वो पोल को कैंसिल भी कर सकते हैं। अगर बूथ कैप्चरिंग हो, वायलेंस की स्थिति हो तो पोल को कैप्चर करके फिर से सब पोल यानी कि उपचुनाव करवाते हैं तो उपचुनाव करवा सकते हैं, ठीक है। पॉलिटिकल पार्टी को रजिस्टर करते हैं, उनको चुनाव चिन्ह मुहैया कराते हैं, स्टेटस देते हैं। ये बहुत सारे इनके काम हैं। इनका काम बहुत सारा, बहुत सारा, बहुत सारा काम है। वही बात मैंने हिंदी में लिखा है कि जैसे उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा के चुनाव करवाते हैं, मतदाता सूची तैयार कराते हैं, चुनाव की तारीख तय करते हैं, आचार संहिता लागू कराते हैं और उसको निर्धारित भी करते हैं, उसके डिस्क्वालिफिकेशन, अयोग्यता के मामले को भी बात करते हैं, या फिर किस तरह का कोई प्रॉब्लम हो चुनाव में उसको देखते हैं, उपचुनाव भी करवाते हैं, राजनीतिक दलों को पंजीकृत करते हैं, उनको चुनाव चिन्ह प्रोवाइड कराते हैं, उनके स्टेटस भी ये तय करते हैं। तो इनका काम बहुत सारे हैं निर्वाचन आयोग का। इनका आर्टिकल से बहुत सारा क्वेश्चन पूछा है, 324 इनका आर्टिकल है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा है। सुकुमार सेन जो पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे, ये क्वेश्चन एग्जाम का पूछा हुआ कितने बार है। अब आगे बात करते हैं फाइनेंस कमीशन, दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट फाइनेंस कमीशन, वित्त आयोग हिंदी में बोलते हैं, हिंदी में हालांकि लिखा हुआ मिल जाएगा, आप परेशान नहीं होंगे हिंदी वाले बच्चे। वित्त आयोग, इसके आर्टिकल से क्वेश्चन कई बार ही पूछा है, आर्टिकल इसका 280 है, पार्ट आप देख रहे हैं 12 है, पांच मेंबर होते हैं, एक चेयरपर्सन होते हैं, चार अदर मेंबर होते हैं। अपॉइंट कौन करेगा? अपॉइंट प्रेसिडेंट करेंगे, यानी कि इसको राष्ट्रपति चुनाव करते हैं, पांच साल के लिए होते हैं। और सैलरी कहाँ से पेड होता है? कॉन्स्टिट्यूटेड फंड ऑफ इंडिया से। हटाएंगे कौन? राष्ट्रपति ही। चलिए इनका काम क्या होता है वो देखेंगे। इससे पहले हम लोग ये देख ले, ये मोस्ट वीवीआई है, मोस्ट वीवीआई किस लिए मोस्ट वीवीआई है? क्योंकि एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से बहुत बार पूछा है, इसलिए मोस्ट वीवीआई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पहले फाइनेंस कमीशन कौन थे? तो केसी नियोगी, इसको लिख लीजिएगा अपने कॉपी में, हालांकि लिखा हुआ मिल जाएगा। बारहवें कौन है? तो कौन थे? तो सी रंगराजन। तेरहवें कौन थे? विजय केलकर। चौदहवें कौन थे? Why we Reddy. पंद्रहवें कौन है? तो एन के सिंह। समझ गए? और आप जानते हैं कि ये सबसे क्वेश्चन पूछा है। जब केसी नियोगी थे पहला, सॉरी केसी नियोगी से तो क्वेश्चन आया ही है। जब रंगराजन थे तो उस समय भी क्वेश्चन एग्जाम का बनता था। जब विजय केलकर थे, तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन, तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन, कितने बार क्वेश्चन पूछा? विजय केलकर। चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन, चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन, कितने बार क्वेश्चन पूछा है? Why we Reddy. पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, आगे भी पूछा जाएगा, एन के सिंह। ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। अब चलते हैं फंक्शन, इनके काम के बारे में। इनका काम क्या है वित्त आयोग का? इनका काम है distribution of tax between centre and state, यानी कि जो टैक्सों का जो पैसा है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टैक्स मनी होना चाहिए, जो टैक्सों का पैसा है वो स्टेट और राज्यों के बीच में डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। ठीक है, राज्यों को अनुदान प्रदान करना, ये भी बात है, ठीक है, ये भी इनका काम है। और भी कोई ऐसा मैटर हो जो राष्ट्रपति रेफर करते हैं उनको देखना, ये भी इनका काम है। ठीक है, और पॉइंट यहाँ पर क्या है, ध्यान दीजिएगा, मैं हिंदी में भी यही बात लिखा हूँ तो इसको थोड़ा सा ध्यान से आप देखेंगे। इनके काम को खास करके हिंदी में देखें, बाकी काम तो लिखा हुआ है हिंदी में। इनके काम को केंद्र और राज्य के बीच करों के वितरण, करों के पैसे का वितरण, ठीक है, केंद्र और राज्यों के बीच जो अनुदान वगैरह होता है उसके बारे में, और राष्ट्रपति के द्वारा जो काम है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि वित्त आयोग का जो रिकमेंडेशन होता है वो सलाहकारी होता है, एडवाइजरी होता है, वो मानना नहीं मानना बाध्यता नहीं है सरकार के लिए कि सरकार इसको माने या नहीं माने, लेकिन सरकार मान लेती है क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन है तो सरकार इसको मान लेती है। हाँ, कहा जाता है कि जब मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे तो उस समय वित्त आयोग अपने हाशिए पे था, क्योंकि वित्त आयोग की बातों को नहीं माना जाता था, और जो योजना आयोग था जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन नहीं था, और उसके अध्यक्ष थे मोंटेक सिंह, सॉरी उपाध्यक्ष थे मोंटेक सिंह अहलूवालिया, वो पूरा का पूरा ये काम जो योजना आयोग का था वो मोंटेक सिंह अहलूवालिया देखते थे, जो योजना आयोग के उपाध्यक्ष थे, क्योंकि मोंटेक सिंह अहलूवालिया क्या बोलते हैं, सोनिया गांधी के बहुत क्लोज थे, तो इस वजह से। अब मोंटेक सिंह अहलूवालिया कहाँ है किसी को पता भी नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं है, इस बात को ध्यान रखिएगा। योजना आयोग का ये काम है कि राज्यों को कितना पैसा जाएगा ये रिकमेंड करना, सिंपल तरीके से अगर समझ ले तो। और क्वेश्चन एग्जाम का बना है, वीवीआई है कि राज्यों को कितना पैसा जाएगा, ये काम किसका है, वित्त आयोग का काम है। इसको आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा, वित्त आयोग बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं द मोस्ट इंपॉर्टेंट, जहां से क्वेश्चन एग्जाम के कई बार पूछे गए हैं, C A G, controller controller and auditor general, इसको ध्यान रखिएगा, पार्ट फाइव है, आर्टिकल 148 है, इसके आर्टिकल से क्वेश्चन पूछे हैं, हालांकि वित्त आयोग के आर्टिकल से भी क्वेश्चन पूछे हैं 280 और 324 फाइनेंस कमीशन, इलेक्शन कमीशन के भी आर्टिकल से क्वेश्चन पूछे हैं, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। चलिए, कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, सिक्स ईयर या सिक्सटी फाइव ईयर इसके टेन्योर, इस बात समझ ले। हटाएगा कौन? प्रेसिडेंट हटाएगा। एक बात याद रखिएगा, शायद मैंने पहले बताया था और अभी मैं फिर से बता दूं, वो सारे संवैधानिक पद जिस पे राष्ट्रपति अपॉइंट करते हैं हटाएंगे राष्ट्रपति ही। इसको आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए। एग्जाम में क्वेश्चन इस इस कॉन्सेप्ट के आधार पे आप बना के आ जाइएगा, अगर ना याद रहेगा तो। ठीक है, पक्का? आगे बढ़े, चलो। पहले सीएजी कौन थे? तो नरहरि राव थे। अभी कौन है? तो जीसी मुर्मू है। अभी सीएजी कौन है? आपके मुर्मू साहब है, जीसी मुर्मू। अब इनके फंक्शंस देखते हैं, तो क्या इनके फंक्शंस मैंने बहुत लिखे हैं, ठीक है, बहुत सारे लिखे हैं, आप देख रहे हैं, हिंदी में भी लिखा हुआ है, मैं हिंदी में भी दिखा दूं। इनके फंक्शंस बहुत सारे लिखे हुए हैं, हिंदी में भी इनके कार्य बहुत सारे लिखे हुए हैं, ये बात आप सब देखते हैं। बस सबका एक ही पॉइंट है, ये ऑडिट करते हैं, ये ऑडिट करते हैं, ठीक है। अब लिखिए क्या है, लेखा परीक्षा और लेखा विभाग के प्रमुख होते हैं, ठीक है। ये क्या करेंगे? केंद्र, राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के सभी व्यय का संबंधित खातों का ऑडिट करना, केंद्र और राज्य की आकस्मिकता निधि के खर्चों का लेखा जोखा यानी फिर से ऑडिट, निम्नलिखित प्राप्तियों व्यय का क्या लेखा परीक्षा यानी फिर से ऑडिट, सभी निकाय निकाय या प्राधिकरण जो राज्य और राजस्व से प्राप्त करता है उसका वित्त पोषित किया जाता है, सरकारी कंपनियों का लेखा जोखा, राष्ट्रपति और राज्यपाल जो रिपोर्ट डालते हैं उनका लेखा परीक्षा प्रस्तुत करते हैं। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि इनका काम क्या है? ऑडिट करना। और इनके ऑडिट को संसद में कौन रखवाती है? राष्ट्रपति। और राज्य के विधानसभा में कौन रखवाएगा? राज्यपाल। तो आप बोलेंगे सर राष्ट्रपति भी और राज्यपाल दोनों रखवाते हैं क्या? तो ये ये डिपेंड करता है कि वो ऑडिट किसका। अगर केंद्र सरकार के किसी संस्था, केंद्र सरकार के किसी कंपनी या केंद्र सरकार के किसी फंड का ऑडिट करते हैं तो राष्ट्रपति रखवाएंगे, और अगर राज्य सरकार राज्य सरकार का इसी तरीके से किसी संस्था का या किसी कंपनी का ऑडिट करते हैं तो वो राज्य सरकार रखवाएंगे। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, गवर्नर रखवाएंगे। तो सीएजी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम का क्वेश्चन पूछा है, इसके आर्टिकल से क्वेश्चन पूछा है। और इसका काम क्या है? लेखांकन यानी कि अकाउंटिंग, अकाउंटेंसी एंड ऑडिटिंग, लेखांकन और लेखा परीक्षा, ये इनका काम है एक लाइन में। और बाकी बहुत सारे काम तो मैंने यहाँ पे लिखा लिखा हुआ आपको मिल भी जाएगा रिपोर्ट में यानी कि पीडीएफ में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अटॉर्नी जनरल, अटॉर्नी जनरल से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा। Attorney general of India Hindi में भी मिल जाएगा। आर्टिकल 76 है, यही क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है कि आर्टिकल क्या है, तो 76 है, वीवीआई है पार्ट फाइव के अंतर्गत। आप देख रहे हैं ना पार्ट फाइव कितना बड़ा है, अटॉर्नी जनरल, सीएजी सब आ रहे हैं, ठीक है। कौन अपॉइंट करेगा? प्रेसिडेंट। कौन हटाएगा? प्रेसिडेंट। सिंपल है। फंक्शन क्या है, काम क्या है? काम में इसका सबसे पहला जो एग्जाम का क्वेश्चन बना है वीवीआई ए और वीवीआई ए, ये दोनों बना है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन यहाँ से ही बना है, ठीक है। क्या है इसके आर्टिकल से क्वेश्चन बना है।
ठीक है, क्या है तो देखिए ये भारत सरकार के, भारत सरकार का सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है, सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है कौन? Attorney general of India, Bharat सरकार के सबसे बड़े विधि अधिकारी होते हैं, the highest law officer of central government. ये वीवीआई है, एग्जाम का क्वेश्चन बना है बेटा, इसको छोड़ के आप नहीं आएंगे किसी भी हाल में, इसको छोड़ेंगे नहीं। चलो एक दूसरा क्या है इनका काम कि ये, आ, किसी भी जो कानूनी मामले होते हैं उस पे सरकार को एडवाइस भी करते हैं, सलाहकार भी करते हैं, और भारत सरकार के तरफ से किसी भी कोर्ट में जा सकते हैं भारत सरकार का रिप्रेजेंटेटिव बनके, appear on the behalf of government of India, supreme court में और दूसरे कोर्ट में भी, हाई कोर्ट में और दूसरे कोर्टों में भी। यानी कि ये भारत सरकार के बिहाफ में किसी भी कोर्ट में जाकर के भारत सरकार की तरफ से बात करते हैं और भारत सरकार को एडवाइस भी करते हैं। ठीक है, ये दो इंपॉर्टेंट है। और भारत सरकार का सबसे बड़े कानूनी अधिकारी होते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। एक अगला पॉइंट है कि पहले एजी कौन थे, तो ये तो कोई इंग्लिश वाला है कोई स्टेवार्ड, ठीक है, लेकिन अभी कौन है जो एग्जाम का क्वेश्चन है, वेणुगोपाल। अभी कौन है? वेणुगोपाल है अटॉर्नी जनरल। यही बात मैं हिंदी में लिखा हूं, इसको समझा दूं जो एग्जाम का क्वेश्चन है वो ये है अटॉर्नी जनरल के बारे में कि ये किसी भी संसद में, यानी संसद के किसी भी सभा में बैठ सकता है, राज्यसभा हो या लोकसभा, सभा में अपनी बातों को रख सकता है, राज्यसभा या लोकसभा हो। संसद के किसी भी समिति में बैठ सकता है, संसद के किसी भी समिति में अपनी बात रख सकता है, लेकिन वोट का अधिकार नहीं है। और ये क्वेश्चन एग्जाम का है कि कौन ऐसा अधिकारी है जो संसद के सदस्य न होते हुए भी उसके सारे कार्रवाइयों में बैठक में बैठ सकता है और अपनी बातों को रख सकता है, तो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। यह क्वेश्चन भी भी आई। संसद का सदस्य नहीं है बेटा, लेकिन वहां बैठ सकता है, अपनी बातों को रख सकता है। अब सदस्य नहीं है तो वोटिंग का अधिकार नहीं होगा। ठीक है, आगे बढ़े, चलो यही बात हिंदी में लिखा हुआ है तो जरा हिंदी में देख ले। अनुच्छेद 76 है, भाग 5 है, राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं तो राष्ट्रपति हटाएंगे भी। कार्य क्या है? केंद्र सरकार का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है, ये तो इनका स्टेटस है, काम नहीं है। काम क्या है? कानूनी मामलों पे भारत सरकार को क्या करना, सलाह देना, और भारत सरकार की तरफ से किसी भी कोर्ट में क्या करना, पेश होना। ठीक है, और ये पॉइंट क्या है, उसे संसद के दोनों सदनों, उनकी संयुक्त बैठक, संसद के किसी समिति की कार्रवाई में बोलने और भाग लेने का अधिकार है। वह सदस्य नामित किया जा सकता है, लेकिन वोट का अधिकार नहीं है, वोट नहीं डाल सकते क्योंकि वो मेंबर नहीं होता है तो वोट नहीं डाल सकते, लेकिन बैठक में भाग ले सकते हैं, अपनी बात रख सकते हैं किसी भी सभा में, किसी भी समिति में। ठीक है, यही बात मैंने आपको बताया। भारत के महान्यायवादी, चलिए आगे बात करते हैं। एडवोकेट जनरल, देखिए जब सेंटर, यहाँ पे बच्चे बहुत कंफ्यूज करते हैं और बच्चे जब कंफ्यूज करते हैं तो एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, यहाँ पे बच्चे बहुत कंफ्यूज करते हैं और बच्चे जब कंफ्यूज करते हैं तो एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है। और क्या बन जाता है? एडवोकेट जनरल कहाँ का विधि अधिकारी होता है? राज्य सरकार का, केंद्र सरकार का, ऐसे कर। तो एडवोकेट जनरल होगा तो वो राज्य सरकार का, अटॉर्नी जनरल होगा तो वो केंद्र सरकार का। या आपसे क्वेश्चन पूछ देगा कि राज्य सरकार का सबसे बड़ा विधि अधिकारी कौन होता है, तो अटॉर्नी जनरल, महान्यायवादी, महाधिवक्ता या advocate general, supreme court, high court, चार ऑप्शन बना दिया। आपको एडवोकेट जनरल टिक करना होगा क्योंकि राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। लेकिन जब केंद्र का सर्वोच्च विधि अधिकारी की बात आएगी, केंद्र का सर्वोच्च विधि अधिकारी की बात आएगी तो आपको क्या करना होगा? अटॉर्नी जनरल। और यह कंफ्यूजन आप एकदम अपने मन से निकाल दीजिए। यहाँ पे बच्चे एकदम कंफ्यूज होते हैं, टिक करके आते हैं, आपके टीचर कंफ्यूज हुआ है, आप भी कंफ्यूज होंगे। चलिए ठीक है, देखते हैं क्या कहता है। आर्टिकल 165 है, पार्ट 6 है, चूंकि राज्य के बारे में है तो पार्ट 6 ही होगा, आर्टिकल 165 होगा। अपॉइंट कौन करेगा? राज्य की बात है तो गवर्नर अपॉइंट करेगा, तो हटाएगा कौन? गवर्नर हटाएगा। अटॉर्नी जनरल को कौन अपॉइंट कर रहा था? राष्ट्रपति। हटाएगा कौन? राष्ट्रपति। ठीक है, अटॉर्नी जनरल का पार्ट क्या था? 5 था, इसका पार्ट क्या है? 6 है। ये सारी बात सब समझ में आ रहा है। फंक्शन इसका वही होगा जो अटॉर्नी जनरल का था, फंक्शन वही होगा। राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी है और राज्य को, के सरकार को सलाह देती है कानूनी मामले में, और राज्य सरकार की तरफ से किसी भी कोर्ट में पेश होती है। और यहाँ भी ये बात है कि राज्य सरकार की कोई भी समिति किसी भी सभा में बैठ सकती है, वोट नहीं डालेगा, यहाँ यही बात है। तो एडवोकेट जनरल और अटॉर्नी जनरल दोनों सिमिलर है, लेकिन एडवोकेट जनरल केंद्र सरकार का है, अटॉर्नी सॉरी अटॉर्नी जनरल केंद्र सरकार का है और एडवोकेट जनरल राज्य सरकार का है। अच्छे तरीके से समझ लो बातों को, और हिंदी में भी यही बात लिखा हुआ आपको मिल जाएगा, आपको दिख रहा है। अनुच्छेद 165 भाग 6, राज्यपाल नियुक्त करेंगे, राज्यपाल हटाएंगे। इनका स्टेटस क्या है? तो इनका स्टेटस है राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी होते हैं। पॉइंट मतलब कार्य क्या है? तो राज्य सरकार को मामले में सलाह देना और राज्य सरकार के कानूनी मामले का कोर्ट में पेश होना राज्य सरकार के तरफ से। और यहाँ पे किसी भी सभा समिति संयुक्त बैठक तो यहाँ होता नहीं है, तो सभा समिति में बैठ सकते हैं, अपनी बात को रख सकते हैं, लेकिन वोट नहीं डालेंगे क्योंकि वो सदस्य नहीं होते हैं। ये बात करें महाधिवक्ता, ठीक है, ये महाधिवक्ता होते हैं राज्य के, और केंद्र का महान्यायवादी होता है, ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़े, चलिए, तो ये कुछ हमने बात किया था आपसे, क्या बात किया था ध्यान में रखिएगा, हमने आपसे कुछ बात किया था कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन के बारे में, संवैधानिक संस्था के बारे में, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। और भी कोई इंस्टीट्यूशन जो आपको लग रहा है कि हमको बताना है, चाहे वो गैर संवैधानिक हो, चाहे योजना आयोग हो, हालांकि योजना आयोग को तो हम लोग बात कर लेंगे, नीति आयोग, योजना आयोग को आ, क्या बोलते हैं, इकोनॉमी के क्लास में, तो उसको हम यहीं पे छोड़ते हैं। और भी कोई ऐसा संस्था जिसमें आपको लगता है कि इसके ऊपर बात करना चाहिए तो हम आपको ज़रूर वीडियो बना के बात करेंगे। बस आप कमेंट कर लीजिएगा कि सर इसी संस्था के बारे में और वीडियो बना दीजिए, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है, क्योंकि मैं आपके ऊपर डिपेंड हूँ, आप हमको हैंडल करेंगे कि हम किस किस संस्था के बारे में वीडियो बनाएं। मैंने अपने तरीके से क्वेश्चन देख करके कर दिया है मैक्सिमम, चूँकि आपको और भी सब्जेक्ट पढ़ना होता है और भी सब्जेक्ट के ऊपर में ध्यान देना होता है, एग्जाम तक पहुंचना होता है, तो इसको ध्यान रखिएगा। और जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ वो भारत के किसी भी एग्जामिनेशन, राज्य के किसी भी एग्जामिनेशन में आप चले जाएं, आपको वहाँ पर रिलेवेंट होगा, आप वहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन करके चले आएंगे, छूटेगा नहीं, मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब चलिए हम लोग बात करते हैं संविधान संशोधन के बारे में, और ये संभवतः, संभवतः बात कर रहा हूं मैं, पॉलिटी का लास्ट क्लास होगा। संभवतः की बात इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अगर आप हमें रिकमेंड करेंगे तो मैं आपको फिर से क्लास और भी बना करके दे दूंगा पॉलिटी का एग्जाम के क्वेश्चन के हिसाब से। और इसे ये भी तो पता चले कि आप कितना क्वेश्चन सॉल्व करते हैं एग्जाम का, आप क्या-क्या आपके आयाम है, कहाँ-कहाँ आप देखते हैं, ये भी तो पता चले। तो संभवतः ये अंतिम टॉपिक है, संभवतः इसलिए क्योंकि आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप हमें क्या रिकमेंड करते हैं बनाने के लिए। तो संविधान में संशोधन की बात हम लोग करेंगे, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। अब इसमें पॉइंट ये है कि संविधान में संशोधन की बात हम लोग करते हुए आए हैं, ठीक है, ध्यान में रखिएगा कि संविधान में संशोधन हम लोग करते हुए आए हैं, इस बात को ध्यान में रखिएगा। लेकिन मैं उसको एक बार रिवीजन कराऊंगा और कुछ नई बात बताऊंगा, ठीक है, रिवीजन में कराऊंगा और नई बात बताऊंगा, और मैं बोलते रहूंगा कि ये देखो यहाँ मैंने पहले बताया था और ये अभी नया बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। संविधान में संशोधन यानी कि संशोधन की बात हम लोग कर रहे हैं। सबसे पहले पहला संशोधन वीवीआई है। अच्छा, इसमें जितने भी संशोधन मैंने डाले हैं सब इंपॉर्टेंट है, और दूसरा संशोधन डाला ही नहीं है, यानी कि ये पूरा टॉपिक ही इंपॉर्टेंट है, इसका एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, और जो इंपॉर्टेंट संशोधन नहीं था उसको हम डाले ही नहीं है, ठीक है। चलो, तो ये पहला इंपॉर्टेंट एग्जाम का क्वेश्चन बना है। पहले संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में। क्या जोड़ा गया था? नौवीं अनुसूची। जब हम आपको अनुसूची पढ़ा रहे थे वहां पे ये बात मैंने बताया था। सातवां संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में, हाई कोर्ट जो होगा दो से अधिक के लिए एक हाई कोर्ट हो सकते हैं, ये सातवां संशोधन से। ये मैंने नहीं बताया था, मैं बता रहा हूं कि दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय हो सकता है। यह सातवां संविधान संशोधन में उन्नीस सौ छप्पन में किया गया था। दसवां संविधान संशोधन दादरा नगर हवेली को शामिल किया गया था, ये मैं राज्यों के पुनर्गठन के समय बताया होगा। बारहवां संविधान संशोधन दमन एंड दीव और गोवा को भारत के राज्यों में शामिल किया गया था, ये बात मैंने आपको बताया था। तो ये बात राज्य के पुनर्गठन के समय बताया था उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। चलिए उसी तरीके से मैं करते हुए चलूंगा।
चौदहवां संविधान संशोधन, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, चौदहवां संविधान संशोधन पौंडीचेरी को शामिल किया गया था उन्नीस सौ बासठ में। यह भी बात मैं राज्य निर्वाचन राज्य के पुनर्गठन के समय बताया होगा। इक्कीसवां संविधान संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम का क्वेश्चन पूछा है। सिंधी को आठवीं अनुसूची में पंद्रहवीं भाषा के रूप में शामिल किया गया था, ये मैं अनुसूची पढ़ाते हुए आपको बताया था। उसके बाद चौबीसवां संविधान संशोधन ये नहीं बताया होगा, तो मैं बताता हूँ कि संविधान में यानी कि मौलिक अधिकारों सहित संविधान में संशोधन किया जा सकता है, ये चौबीसवां संविधान संशोधन बताता है उन्नीस सौ इकहत्तर में। और छत्तीसवां संविधान संशोधन राज्य पुनर्गठन के समय बताया था कि सिक्किम को एक पूरा राज्य का दर्जा दिया गया 1975 में। और इससे ठीक पहले पैंतीसवां संविधान संशोधन हुआ था जिसमें सिक्किम को भारत का अंग माना गया था, राज्य का दर्जा नहीं दिया गया था। तो पैंतीसवां संविधान संशोधन सिक्किम से है, छत्तीसवां संविधान संशोधन सिक्किम से है, दोनों संविधान संशोधन सिक्किम से है। एग्जाम में क्वेश्चन आया है पैंतीसवें से भी और छत्तीसवें से भी। तो पैंतीसवां में राज्य का दर्जा नहीं दिया गया था, बस एक सब भारत का अंग माना गया था, और छत्तीसवें में इसे भारत का राज्य का दर्जा दे दिया गया सिक्किम को 1975 में। चलिए उसके बाद बयालीसवां संविधान संशोधन जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है। बयालीसवां सबसे इंपॉर्टेंट है, मोस्ट वीवीआई है। यहाँ पे बहुत सारे काम हुए थे और उसमें बहुत सारी बातें मैं पढ़ाते हुए बताया हूँ बयालीसवां संविधान संशोधन से कि क्या-क्या ऐड किया गया था, प्रस्तावना में तीन नए शब्द जोड़े गए थे और भी बहुत सारी बात हुई थी, और फंडामेंटल ड्यूटीज को ऐड किया गया था, बहुत सारी बातें हुई थी। तो बयालीसवां संविधान संशोधन। चौवालीसवां संविधान संशोधन के बारे में बहुत सारी बातें मैंने बताया, जिसमें एक इंपॉर्टेंट है संपत्ति के अधिकार को हटाया गया। इसी में हमने बताया था कि इंटरनल डिस्टर्बेंस को हटाया गया, उसके जगह पे सशस्त्र विद्रोह डाला गया, ये भी चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा किया गया था। बावनवां संविधान संशोधन एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा है, मैंने अनुसूची पढ़ाते हुए इसको पढ़ाया होगा कि दल बदल यानी टेंथ अनुसूची को जोड़ा गया, दल बदल में जोड़ा गया टेंथ अनुसूची में, दसवें अनुसूची में। उसके बाद sixty first constitutional amendment act, ये नहीं बताया है मैंने, आपके वोटिंग एज को घटा करके 21 से 18 कर दिया गया, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है कि किस संविधान संशोधन से वोटिंग एज को 21 से घटा करके 18 कर दिया गया, तो इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम में। ये क्वेश्चन एग्जाम में फ्रीक्वेंटली पूछे गए हैं, ये रेड कलर करने वाला है, ये लाइन बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, और बावनवा भी, ठीक है। चलिए अगला है इकहत्तरवा। इकहत्तरवा संविधान संशोधन क्या कहता है कि आठवीं अनुसूची में तीन भाषा जोड़े गए, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, आठवीं अनुसूची में। जब हम अनुसूची पढ़ा रहे थे उस समय मैंने इसके बारे में बात किया था। फिर तिहत्तरवा संविधान संशोधन panchayati raj व्यवस्था, हमने panchayati raj में बात किया। चौहत्तरवा संविधान संशोधन नगरपालिका, हमने नगरपालिका में बात किया, दोनों 1992 में है। मैं पहले बात कर चुका हूं बहुत सारे। चौरासीवा संविधान संशोधन इसमें मैंने बात नहीं किया तो वो मैं बात कर लेता हूं। ये बात क्या कहा था कि 2026 तक जो सीट है भारत में लोकसभा का, राज्यसभा का, विधानसभा का, विधान परिषद का, वो एक जैसा ही रहेगा, समान रहेगा। ये चौवालीसवां चौरासीवा संविधान संशोधन 2001 के द्वारा ये तय किया गया था। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये मैंने बताया नहीं है, जो मैं बताया हूँ उसके ऊपर मैं रुकता नहीं हूँ, ठीक है। चलो आगे छियासीवा संविधान संशोधन कितने बार बताया है शिक्षा के अधिकार को लेकर के 2002 में, तो ये बात मैंने बहुत बार किया है। इक्यानवा संविधान संशोधन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम का क्वेश्चन है, मैंने नहीं बताया है, तो अभी मैं बता रहा हूं कि आपके मंत्री परिषद की जो संख्या होगी वह 15% से ज्यादा नहीं होगी, किसके, लोकसभा के और विधानसभा के। यानी कि आप मंत्री परिषद, जैसे लोकसभा का सीटों की संख्या कितना है 550, इसका 15% ही होगा आपके मंत्रिपरिषद का संख्या मैक्सिमम, ठीक है। उसी तरीके से विधानसभा में अगर बिहार का 243 है तो दो सौ तैंतालीस गुना पंद्रह बटे सौ, ठीक है। तो इक्यानवा संविधान संशोधन में क्या होता है, पंद्रह परसेंट से ज्यादा टोटल मेंबर नहीं होंगे, ये बात हमने आपको बताया। मंत्रिपरिषद में किससे, किसका पंद्रह परसेंट, लोकसभा का पंद्रह परसेंट और राज्यों में विधानसभा का पंद्रह परसेंट। चलिए बावनवा संविधान संशोधन, ये मैंने आपको आठवीं अनुसूची पढ़ाते हुए बताया था कि चार लैंग्वेज को जोड़ा गया था, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली, ये पढ़ा दिया गया है। छियानवा संविधान संशोधन इंपॉर्टेंट है, मैंने नहीं पढ़ाया होगा, तो उड़िया को ओडिया कहा गया, ये उड़िया भाषा को ओडिया नाम बदल दिया गया, तो बहुत इंपॉर्टेंट कह सकते हैं है, या फिर आप नहीं भी ध्यान में रख सकते हैं। बावनवा के बाद सौवा संविधान संशोधन, आप निन्यानवा के बारे में मैंने बताया था कि एनजैक को रद्द कर दिया है, निन्यानवा था। सौवा संविधान संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन बन गया है, जब बना था कि भारत और बांग्लादेश के बीच क्षेत्रों का क्या हुआ था, आदान प्रदान हुआ था, यानी बांग्लादेश के कुछ कॉलोनी भारत में आए थे और भारत के कुछ कॉलोनी बांग्लादेश में गए थे। सौवा संविधान संशोधन था। एक सौ एकवां संविधान संशोधन किससे, जीएसटी, आप जानते हैं जीएसटी कितना रुला रहा है, चलिए कोई बात नहीं। एक सौ दो दो, एक सौ दो संविधान संशोधन किससे है, तो पिछड़ा वर्ग के लिए राष्ट्रीय आयोग का गठन। एक बात ध्यान रखिएगा, एससी एसटी के लिए राष्ट्रीय आयोग पहले से मौजूद था, लेकिन ये पिछड़ा वर्गों के लिए राष्ट्रीय आयोग का गठन जो संवैधानिक संस्था नहीं था उसको संवैधानिक दर्जा दिया गया 102 में संविधान संशोधन से, और ये एग्जाम का क्वेश्चन बनना शुरू हो गया है, बहुत सारे एग्जाम में बन चुका है। तो जो नए संविधान संशोधन है उस पर तो जरूर ध्यान दीजिएगा, खास करके 100 के बाद, 100, 101, 102, 103, 104, 105 करके, ठीक है। एक सौ तीनवां संविधान संशोधन दस परसेंट रिजर्वेशन दिया जाएगा किसको, जनरल कैटेगरी के लोगों को, जो ईडब्ल्यूएस है, इकोनॉमिकली जो बैकवर्ड है, जो आर्थिक रूप से पिछड़ा जनरल कैटेगरी के लोग हैं, उसको 10% रिजर्वेशन दिया जाएगा अलग-अलग एग्जामिनेशन में और दूसरे भी चीजों में, इस बात को ध्यान रखिएगा। ये एक सौ तीन, एक सौ तीन यानी 103 अमेंडमेंट है, ये मेरे लिए है, ठीक है, ये मेरे लिए, चलो ठीक है। एक सौ तीन, एक सौ चारवां अमेंडमेंट क्या कहता है, 104, वो ध्यान में रखिएगा। 104 अमेंडमेंट कहता है, दो बातें कहता है 104 अमेंडमेंट। पहली बात तो ये कहता है कि जो रिजर्वेशन चल रहा है उसको 10 साल के लिए बढ़ा दिया गया। आप जानते हैं कि जब भी 10 साल के लिए रिजर्वेशन बढ़ाया जाता है तो उसको संविधान संशोधन करके बढ़ाया जाता है। तो आप बोलेंगे कि सर पीछे क्यों नहीं बताए, तो इसलिए नहीं बताया क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि और एक सौ चारवा इसलिए बताया क्योंकि इंपॉर्टेंट है। और इसमें एक और बात है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि हम आपको बताए थे राष्ट्रपति पढ़ाते हुए, लोकसभा पढ़ाते हुए, और वो ये था कि जो दो एंग्लो इंडियन था उसके पद को समाप्त कर दिया गया है एक सौ चारवा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट अधिनियम 2019 के द्वारा एंग्लो इंडियन के शब्द को, सॉरी सीटों को क्या कर दिया गया है, हटा दिया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, एग्जाम का क्वेश्चन अभी नहीं बना है, अब आगे सब में बनेगा, अभी नहीं बना है मुझे पता है, आगे सब में बनेगा। और 105वां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट ये क्या है, तो ये है कि राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश को इस बात का अधिकार दिया है कि आप पिछड़े वर्ग का पहचान करें और उसको निर्दिष्ट भी करें। यानी कि राज्य और केंद्र शासित प्रदेश को ये अधिकार दे दिया गया है कि कौन पिछड़ा वर्ग में इंक्लूड होगा और कौन नहीं होगा। और इस 105वां संविधान संशोधन से जानते हैं कितना बड़ा काम हो गया। जैसे कि जाट आंदोलन चल रहा था, जाट आंदोलन क्या कर रहे थे कि हमें पिछड़ा वर्ग में शामिल करो केंद्र में, तो राज्यों को अधिकार दे दिया कि आप उसे शामिल करो तो शामिल हो जाएगा, तो राज्य उसको शामिल कर सके या ना कर सके। मराठा को लेकर के आंदोलन चल रहा था, वो भी अपना रिजर्वेशन मांग रहे थे, तो वो भी आ, आ, क्या बोलते हैं पाटीदार समाज, जिसको हम लोग गुजरात में रिजर्वेशन चल रहा था, रिजर्वेशन को लेकर के आंदोलन चल रहा था, तो वहाँ भी गुजरात सरकार, तो ये सरकारों के ऊपर यानी राज्य सरकारों को ये तय करने की छूट दे दी गई है कि आप किसे पिछड़ा वर्ग माने और किसे पिछड़ा वर्ग नहीं माने। तो ये केंद्र सरकार जो है ना अपने पाले से गेंद किसके ऊपर रख दिया, राज्य सरकार पे। तो अब चूंकि ये संवैधानिक बातें हो गई तो आंदोलन केंद्र सरकार के खिलाफ में नहीं होगा और केंद्र सरकार अपना जो है ना पल्ला झाड़ लिया। और एक एक होता है ना कि वोट बैंक की राजनीति भी यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है कि इस आधार पे तो कम से कम मुझे वोट से काट नहीं सकते हो, क्योंकि मैंने तो राज्य को दे दिया, अब राज्य अगर नहीं करे तो राज्य को वोट दो या नहीं दो, ठीक है। तो इस बात को आप समझिएगा, 105वें संविधान संशोधन में दो तीन बातें हैं, केंद्र सरकार अपनी पल्ला भी झाड़ा है और एक पूरा वोट बैंक की राजनीति भी यहाँ पे करने की कोशिश किया है, लोगों को खुश करने की कोशिश किया है 105वां संविधान संशोधन से, और ज़्यादा मुझे कुछ दिखाई इसमें नहीं पड़ता है। तो ये संविधान संशोधन की बात हम लोगों ने यहाँ पे कर लिया है 105वें तक, जो इंपॉर्टेंट था उसी को मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है और दूसरा कोई भी इंक्लूड नहीं किया है। तो अब यहाँ पे हम अपने क्लास को रोकते हैं और इसके बाद अगर कोई और टॉपिक ऐसा लगता है कि आपको पढ़ना है या एग्जाम का क्वेश्चन के लिए रेलिवेंट है, हालांकि मैं अपने तरफ से पूरी कोशिश किया है इसको करने का, तो आप हमें कमेंट में कर सकते हो, उस टॉपिक के ऊपर आपसे बात करेंगे, उसके ऊपर हम वीडियो यहाँ पे बनाएंगे। तो thank you, thank you very much.